हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का हिंदी जो कि क्लास ट्वेल्थ का है, इसके चैप्टर नंबर सेवनटीन नींव की ईंट हो तुम दीदी, इसके अभ्यास कार्य को करने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने इसके पूरे चैप्टर को समझा है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो वीडियो को देख लें ताकि आपको पूरा चैप्टर अच्छे से क्लियर हो जाए। और जब तक आप चैप्टर नहीं समझेंगे तब तक आपको क्वेश्चन आंसर समझने में दिक्कतें आएंगी और आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर लर्न करना होगा। तो आप आपको ये क्वेश्चन आंसर समझना है, ना कि रटना है। तो आइए इसके क्वेश्चन आंसर को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से चुनकर लिखिए। इसका पहला क्वेश्चन है, हारिल बनकर कवि कहाँ बसेरा करना चाहता है? वट वृक्ष पर, पीपल के वृक्ष पर, नीम के पेड़ पर या आम के पेड़ पर? तो हारिल बनकर कवि पीपल के वृक्ष पर बसेरा करना चाहता है। सेकंड क्वेश्चन है, कवि पढ़ना लिखना किसकी मदद से सीखता है? दीदी की, माता की, पिता की या भाई की? तो कवि पढ़ना लिखना दीदी की मदद से सीखता है। थर्ड क्वेश्चन है, दीदी यदि नदी है तो कवि क्या बनना चाहता है? लहर, उछाह, चट्टान या मछली? तो इसका सही आंसर होगा डी, मछली। दीदी यदि नदी है तो कवि मछली बनना चाहता है। फोर्थ क्वेश्चन है, दीदी भाई के लिए क्या सामान रखती है? घड़े, मालदह, अमरूद या केला? तो इसका सही आंसर होगा मालदह। दीदी भाई के लिए मालदह रखती है। सेकंड है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, हारिल कैसा पक्षी है? तो हारिल पक्षी घोंसला नहीं बनाते और कहीं स्थायी रूप से नहीं रहते। वे दूर पहाड़ों से आते हैं और दूर जंगलों को उड़ जाते हैं। तो हारिल पक्षी कैसे हैं? वे उनका कभी भी स्थायी ठिकाना नहीं होता है, वो एक जगह कभी भी टिक कर नहीं रहते हैं।
हारिल पक्षी घोंसला कभी नहीं बनाते। क्यों? क्योंकि वो स्थायी रूप से कहीं नहीं रहते हैं। वे दूर पहाड़ों से ही आते हैं और फिर वापस उन्हीं दूर जंगलों में उड़कर चले जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, दोपहर में ठंडी छां का अनुभव कवि कहाँ करते हैं? तो दोपहर में ठंडी छां का अनुभव कवि पीपल के नीचे करते हैं। पीपल का जो पेड़ है, जो वृक्ष है, उसकी छां में कवि ठंडी छां का अनुभव करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, दीदी के किस्सों से कवि क्या प्राप्त करते हैं? तो दीदी के किस्सों से कवि अक्षर प्राप्त करते हैं। अक्षर ज्ञान जो उनकी दीदी ने उनको सिखाया था। फोर्थ है, सीपी बनकर कवि क्या करना चाहते हैं? तो सीपी बनकर कवि अपने अंदर बूंदे लाना चाहते हैं ताकि ये बूंदे मोती बनकर नदी के किनारे चमके। सीपी बनकर, सीपी हमने दिखाया था जिसके अंदर मोती होता है, तो सीपी बनकर कवि अपने अंदर बूंदे लाना चाहता है ताकि वो जो बूंदे हैं वो बाद में मोती बनकर नदी के किनारे आकर चमके। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, डिबरी की तरह दीदी क्या कार्य करती है? डिबरी का काम है बाती के माध्यम से तेल सोख कर जलना और प्रकाश फैलाना। डिबरी की तरह ही दीदी भी अध्ययन करके अपना ज्ञान रूपी प्रकाश फैलाती है। वह बच्चों को अक्षर और अनुभव से परिपूर्ण किस्से सुनाती है। तो डिबरी की तरह दीदी का क्या कार्य है? डिबरी जैसा अपना काम करती है, उसका काम क्या है कि वो बाती के माध्यम से, डिबरी का आकार आप देखे होंगे कि एक शीशी है कांच की, उसमें किरोसिन तेल डाला जाता है, उसमें बाती रहती है और उसके माध्यम से किस प्रकार से चारों तरफ प्रकाश फैल जाता है। तो डिबरी का काम होता है बाती के माध्यम से तेल सोख कर जलना और प्रकाश फैलाना। इसी की तरह डिबरी की तरह ही दीदी भी अध्ययन करके ज़्यादा से ज़्यादा अपना नॉलेज बढ़ाकर बच्चों में भी ज्ञान का प्रकाश फैलाती हैं, उनको ज्ञान देती हैं। वह बच्चों को अक्षर ज्ञान और यहाँ तक कि अपने किस्से कहानियों के द्वारा अपने अनुभव उन्हें बताती हैं, उनके सामने प्रस्तुत करती हैं।
सेकंड क्वेश्चन है, कवि दीदी को चट्टान की उपमा क्यों देते हैं? क्या कारण है कि कवि दीदी को चट्टान की उपमा देते हैं? तो दीदी अनुशासन का कड़ाई से पालन करती थी, उनके हृदय में नरमी नहीं थी। दीदी का विश्वास चट्टान के समान था, इसलिए उन्होंने चट्टान की उपमा दी गई है, इसलिए उनको चट्टान की उपमा दी गई है, संज्ञा दी गई है। तो दीदी जो है वो अनुशासन का, डिसिप्लिन को या डिसिप्लिन का सख्ती से पालन करने वाली हैं और वे अपने हृदय में अनुशासन को लेकर कोई भी नरमी नहीं बरतती हैं कि थोड़ी सी ढील दी जाए अनुशासन को लेकर। दीदी का विश्वास चट्टान के समान है, दृढ़ है, निश्चय है कि अनुशासन के मामले में वो थोड़ी भी ढील या थोड़ी भी नरमी नहीं देती है या नरमी नहीं बरतना चाहती है, इसीलिए उनको चट्टान की उपमा दी गई है, क्योंकि चट्टान भी कठोर होता है और अपनी कठोरता को वो बदलता नहीं है। उसी प्रकार से दीदी भी अनुशासन के मामले में उसका पालन बहुत ही कड़ाई के साथ करती है और इसमें यानी अर्थात अनुशासन के मामले में उनके हृदय में कोई भी नरमी नहीं है, इसीलिए उनको चट्टान के समान कहा गया है या चट्टान के समान उनको संज्ञा दी गई है, उपमा दी गई है, कंपेयर किया गया है। थर्ड क्वेश्चन है, कवि को अपनी दीदी घर की नींव की ईंट के समान क्यों लगती है? तो दीदी की नई दुनिया बस गई है, अब दीदी अपनी नई दुनिया की नए सिरे से शुरुआत करेंगी और अपने परिवार को संस्कार देंगी, इसलिए कवि को अपनी दीदी घर की नींव की ईंट के समान लगती है। तो क्या कारण है कि कवि को अपनी दीदी घर की नींव की ईंट के समान क्यों लगती है? क्या रीज़न था? नींव का काम क्या होता है? बेस, आधार, जिसके ऊपर पूरा घर टिका रहता है। अगर आप कोई भी घर को बनाते हैं तो नीचे बेस या नींव देना बहुत ज़रूरी है। तो नींव की ईंट कहा गया है यहाँ दीदी को, क्योंकि दीदी की नई दुनिया अब बस गई है, दीदी अब दूसरे घर चली गई है और उनके लिए ये नई ज़िंदगी है। तो इसमें उन्होंने नए सिरे से शुरुआत किया है और जिस परिवार में वो गई हैं अब उस परिवार को वो संस्कार देंगी, इसलिए कवि को दीदी अपनी घर की नींव की ईंट के समान लगती हैं।
तो इस प्रकार से आपने देखा कि नींव की ईंट, पहले जो दीदी थी वो घर की अवस्था को या अपने अनुभव को, उसके किस्सों को बच्चों को समझाती थी, बताती थी, अक्षर ज्ञान देती थी। लेकिन ये जो चीज़ें हैं अब दीदी दूसरे के घर में या दूसरे के परिवार को संस्कार देगी अपने, अब उनका अपना परिवार वही है, तो इसलिए इन्होंने कहा है कि वो अपने परिवार को संस्कार देगी। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर, जीवन की सार्थकता कवि को कहाँ लगती है? तो कवि को जीवन की सार्थकता हारिल के रूप में जीवन बिताने में लगती है, इसलिए उसने एक स्थान पर घर बनाकर रहना पसंद नहीं किया है। कवि को जीवन की सार्थकता सच्चाई क्या चीज़ में लगती है कि हारिल के रूप में, हारिल पक्षी कैसा होता है कि उसका कोई स्थायी ठिकाना नहीं होता है, तो हारिल के रूप में वो अपना जीवन बिताने लगते हैं और उनका कोई भी स्थायी ठिकाना नहीं है, इसीलिए वो खुद के जीवन को हारिल के पक्षी की तरह बताते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि नींव की ईंट के अभ्यास कार्य का Part-1 यही समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन आंसर समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, शेयर करना ना भूलें। Thank you.